जय हिंद, future of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ लिया होगा कि इस वीडियो में हम लोग दो स्टॉक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एक का नाम है Lloyd steel and industries limited. जी, ये है इस कंपनी का पूरा नाम है। हम लोग इसको सिर्फ Lloyds steel के नाम से जानते हैं, जबकि इसका पूरा नाम है Lloyd steel and industries limited. इसके बारे में बात होगी। साथ में एक और कंपनी है जो अब डिलिस्ट हो चुकी है, उसका नाम है sintex industries. इसके बारे में बात होगी क्योंकि इस कंपनी के निवेशक काफ़ी परेशान हैं। कंपनी डिलिस्ट हो चुकी है लेकिन अभी तक उस कंपनी का इनको पैसा नहीं मिला है और ना ही ये तय है कि वो कंपनी दोबारा रिलिस्ट कब होगी। तो इन सभी मुद्दों पर एकदम तफसील से बात होगी, लेकिन शुरुआत करते हैं Lloyds steel से। देखिए, Lloyds steel के बारे में हम जानते हैं कि ये एक हैवी इक्विपमेंट, मशीनरी और सिस्टम तैयार करती है हाइड्रोकार्बन सेक्टर के लिए, जैसे ऑयल एंड नेचुरल गैस हो गया, steel plant, power plant, nuclear power plant के सेक्टर में जो काम करने वाली कंपनियां हैं उनके लिए बड़े बड़े मशीनें बनाती है और साथ में ये मशीनों के डिज़ाइन भी तैयार करती है। तो बेसिकली आपने Lloyds steel का काम जो करती है वो समझा। अब इतना तो आपको ये कंफर्म हो गया होगा कि जब ये हैवी इंडस्ट्री के लिए काम करती है तो इस कंपनी का मार्केट कैप भी तगड़ा होगा। लेकिन एक छोटी कंपनी है तो इसका मार्केट कैप उतना भी तगड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी एक स्मॉल कैप कंपनी की श्रेणी में आती है। इसका मार्केट कैप है तकरीबन एक हज़ार दो सौ पैंतीस करोड़ के आसपास। वहीं पर यदि इस स्टॉक के शेयर प्राइस की बात करें तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस साल जनवरी में जब इसने तीस रुपये के आसपास अपना हाई बनाया था, उसके बाद से तो शेयर प्राइस लगातार डाउन ही जा रहा है, यानी कि शेयर प्राइस के मामले में ये स्टॉक इन दिनों अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। आज भी तकरीबन एक से डेढ़ परसेंट की गिरावट इस स्टॉक में देखी गई है और जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब इसका शेयर प्राइस तकरीबन साढ़े बारह रुपये के आसपास चल रहा है। पिछले छः माह में ये स्टॉक छत्तीस परसेंट से ज़्यादा टूटा है। वहीं पिछले एक माह की बात करें तो एक माह में दस परसेंट और पिछले एक सप्ताह में तकरीबन साढ़े तीन परसेंट ये स्टॉक टूट चुका है। टूटने के पीछे की वजह के बारे में आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी यह जान लीजिए कि फिलहाल यह स्टॉक के कंसोलिडेशन रेंज में घूम रहा है और आप जानते हैं कि जब कोई स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा होता है तो उस समय उसमें मूवमेंट आना थोड़ा मुश्किल होता है। इस स्टॉक के लिए दो मेजर रेजिस्टेंस रुकावट का काम कर रहे हैं, एक है बारह रुपया पचासी पैसा और दूसरा है तेरह रुपया। जब तक इस दोनों लेवल को पार करके ये स्टॉक ऊपर नहीं निकल जाता तब तक इसमें तेज़ी आना थोड़ी मुश्किल है। हालांकि जिस तरह से इस स्टॉक में वॉल्यूम बढ़ रहा है, ऐसा कहना मुश्किल नहीं है कि इसमें तेज़ी नहीं आएगी। तेज़ी आने के चांसेस बन रहे हैं क्योंकि पिछले एक सप्ताह में जहां इसमें सोलह लाख का वॉल्यूम क्रिएट होता था, अब एक एक दिन में देखेंगे, कल के दिन की बात करें तो सिर्फ तेरह लाख और सिर्फ यदि आज के दिन की बात करें तो आज इसमें तकरीबन उन्नीस बीस लाख वॉल्यूम क्रिएट हुआ है। यानी कि वॉल्यूम बढ़ रहा है और जब इस स्टॉक में वॉल्यूम बढ़ने लगता है, यानी कि खरीद फरोख्त उसमें ज़्यादा होने लगती है, ट्रेडिंग ज़्यादा होने लगती है, तब स्टॉक में तेज़ी आने के चांसेज होते हैं। और क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें, जो इस कंपनी के क्वार्टर के नतीजे आए हैं तो वो कुछ खास अच्छे नहीं आए हैं, पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़े कमज़ोर आए हैं। जहां पर पिछले क्वार्टर में इस कंपनी की टोटल कमाई पचास करोड़ रुपए के आसपास हुई थी, वो इस क्वार्टर में कम होकर सिर्फ तीस करोड़ रुपए के आसपास रह गई है। वहीं पर यदि प्रॉफिट की बात करें तो जहां पिछले क्वार्टर में दस करोड़ रुपए का शानदार प्रॉफिट हुआ था इस कंपनी को, इस बार कम होकर साढ़े सात करोड़ के आसपास ही रह गया है। तो प्रॉफिट कम होने की वजह से भी स्टॉक में थोड़ा कंसोलिडेशन का दायरा बढ़ जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमेशा क्वार्टरली रिजल्ट इसी तरह खराब ही आते रहेंगे। जब कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा होगा तो क्वार्टरली रिजल्ट भी बेहतर होंगे और जब हर एक चीज़ बेहतर होगा तो शेयर प्राइस में तेज़ी आना लाजमी है। आपको एक बात पता होना चाहिए कि एक छोटी सी कंपनी है लेकिन उसके बावजूद इसके फंडामेंटल मजबूत है। कंपनी का आर ओ सी ई देखेंगे तो तकरीबन यह दस परसेंट के आसपास है, जो इस मार्केट के लिहाज से काफ़ी अच्छा है। अब हम लोग बात करते हैं sintex industries की। देखिए sintex industry आपको पता है इस साल के मार्च से ही इसमें trading बंद हो गई है, ये स्टॉक डिलिस्ट हो चुका है। होता क्या है कि जब कोई स्टॉक डिलिस्ट हो जाता है ना तो उसमें को दोबारा रिलिस्ट भी होता है। ऐसे बहुत सारी कंपनियां हैं जो बाद जो पहले डिलिस्ट हुई हैं लेकिन बाद में अच्छे प्राइस के साथ रिलिस्ट हुई हैं, लेकिन इस स्टॉक में टाइम लग रहा है। टाइम लगने के पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। बेसिकली जब nclt में रिलिस्टिंग और डिलिस्टिंग का विवाद चल रहा होता है तो, तो मैंने ये नोटिस किया है कि जिनकी सुनवाई अहमदाबाद वाला ब्रांच में होती है उसमें थोड़ा समय लगता है और ये बहुत हद तक डिपेंड करता है जो कंपनी इसको एक्वायर करने वाली है उसके ऊपर भी। लेकिन यहाँ पर हम जानते हैं कि रिलायंस इसको एक्वायर करने वाली है तो रिलायंस की तरफ से देरी नहीं की जानी चाहिए। बेसिकली मामला अभी फिलहाल कोर्ट में ही लटका हुआ है तो कोर्ट की तरफ से ये देरी चल रहा है, क्योंकि एक लंबा प्रोसीजर होता है कंपनी को डिलिस्ट होने के बाद दोबारा से रिलिस्ट करना, तो थोड़ा टाइम लगना स्वाभाविक है। आप निश्चिंत रहिए, कंपनी रिलिस्ट होगी और नए अच्छे प्राइस के साथ अच्छे वैल्यूएशन पर कंपनी लिस्ट होगी। सात दिसंबर का अगला डेट है, फिर इस तारीख को सुनवाई होनी है। देखिए उसमें क्या नया फैसला निकल कर सामने आता है, जो भी होगा अपने इस चैनल के माध्यम से मैं आपको अपडेट दे दूंगा। उम्मीद करता हूँ मैंने जो बातें बताई आप समझ पा रहे होंगे, वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कीजिएगा और आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने का डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।